हेलो, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि हम कॉटन की साड़ी को कितना आसान तरीके से पहनें कि वो बहुत ही अच्छी लगे और पहनने में भी ज़्यादा टाइम ना लगे। खुद से हम कैसे कॉटन की साड़ी पहने और कैसे प्लेट्स बनाएं, तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको peticoat पहन लेना है। peticoat इतना लंबा होना चाहिए कि वो आपके ज़्यादा छोटा भी ना हो और ज़्यादा लंबा भी ना हो। अगर लंबा है तो आप उसे थोड़ा सा उलट लें। उसके बाद ये ध्यान रखें कि peticoat में कहीं भी कपड़ा इकट्ठा नहीं होना चाहिए, चारों तरफ से वो इवन होना चाहिए। अगर इकट्ठा होता है तो आप उसे साइड में कोने में कर दें। तो ये मेरी कॉटन की साड़ी है जो कि मैं पहनने वाली हूँ। सॉरी फॉर peticoat, इसके मैचिंग का peticoat नहीं मिला। सो, हमें साड़ी पहननी किस तरफ से, सबसे पहला ये क्वेश्चन होता है न्यू कमर के लिए। तो आपको साड़ी को कुछ इस तरह देखना है कि उसका जो वर्क है वो फ्रंट साइड में होना चाहिए, आपको उल्टी साड़ी नहीं पहननी है। और सबसे पहला काम होता है उसका पल्लू देखना कि उसका पल्लू किस तरफ है। तो हमारा ये पल्लू है जो कि अलग ही प्रिंटेड होता है, कई ज़्यादातर साड़ीज़ में कुछ अलग प्रिंटेड होता है। तो हमें इस साइड से हमारी साड़ी को हमारे peticoat में टक करना है। हम यहाँ उल्टे पल्ले में पहन रहे हैं तो हमें जो भी फर्स्ट टकिंग होगी वो हमारे राइट हैंड साइड पे हमें उसे हमारी peticoat में टक करना है। और साड़ी पहनने से पहले आप स्लीपर्स पहन लें जो भी आपको पहननी है। और अगर आपको लग रहा है कि peticoat आपका लंबा है तो आप उसे कॉर्नर में से ऊपर की तरफ करें, फ्रंट में और बैक में से बिल्कुल ना करें। बिल्कुल जो हमारी कमर होती है साइड में, आपको बस उसी जगह से उसे आ, अंदर की तरफ करना है। अगर लंबा है इस कंडीशन में, अगर आपने चारों तरफ से उसे अंदर की तरफ किया यानी उल्टा, तो वो बहुत ही छोटा हो जाएगा। तो अगर आपकी peticoat लंबा है तो उसे आप साइड से अंदर की तरफ कर सकते हैं। और दूसरी बात कि आपको जो इसका बेल्ट है वो टाइट बांधना है। सो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें राइट हैंड साइड से साड़ी को टक करना स्टार्ट करना है। और आप कॉटन की साड़ी को कुछ इस तरह फोल्ड करके टक कर सकते हैं, क्योंकि आ, कई गर्ल्स होती हैं जो बहुत नीचे साड़ी पहनना पसंद करती है तो उनकी सलवटें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। तो आप इस तरह उन्हें टक करेंगे तो साड़ी में फिनिशिंग आएगी। और आ, सबसे मोस्ट बात कि आपका जो फर्स्ट कॉर्नर होता है आप वहाँ टक कर रहे हैं वो थोड़ा आपको ज़्यादा टक करना है, क्योंकि उसका ये होता है कि अगर वो लंबा रह जाता है तो वो प्लेट्स के साथ पैरों में आता है, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। और आपको बिल्कुल धीरे धीरे थोड़े थोड़ा मार्जिन लेके साड़ी को टक करना है, एक साथ उसे खींच के टक नहीं करना है, मतलब कमर में नहीं डालना है, नहीं तो साड़ी बैठते वक्त चलते वक्त खींचेगी। ये खींचने की प्रॉब्लम सबके साथ होती है। और आप एक साथ कपड़ा लेके सारा एक साथ हमारी peticoat में ना डाल के थोड़ा थोड़ा करके टक करें। और उसे आपको वहीं तक ही टक करना है जहाँ पर आपने फर्स्ट कॉर्नर साड़ी में टक किया था, उसके बाद नहीं। अगर आपको साड़ी टक करने के बाद भी ऐसा लगता है, क्योंकि कॉटन की साड़ी होती है पहनने के बाद भी काफ़ी ऊपर हो जाती है कि साड़ी छोटी है, आपके पैर दिख रहे हैं, तो आपका पहला काम ये है कि आपको इसी कंडीशन में से वापस थोड़ा थोड़ा बाहर निकालना है।
नहीं तो चलते वक्त ये और भी ज़्यादा ऊपर हो जाएगी और आपका peticoat भी दिखेगा, जो कि अक्सर कई गर्ल्स लेडीज़ के साथ प्रॉब्लम होती है, साड़ी ऊपर हो जाती है और peticoat चलते वक्त दिखाई देता है थोड़ा थोड़ा नीचे से। तो अगर आपकी लंबी है तो आप उसे निकाल लें। उसके बाद आपको पल्लू को कुछ इस तरह रफली लेके अपने कमर के कमर से घुमा के अपने शोल्डर पर ले जाना है। ये देखना है कि आपको पल्लू कितना चाहिए, वो आपके अकॉर्डिंग है, आप अपने अकॉर्डिंग पल्लू ले सकते हैं। पर ज़्यादातर पल्लू अगर आप घुटने तक लेते हैं, घुटने से थोड़ा नीचे, तो वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो सबसे पहला काम होता है आपको पल्लू सेट करना। फिर उसके बाद आपको ये कॉर्नर लेना है साड़ी का, जो कि हमारे पल्लू का मेन है, और इसका पता हमें यहाँ से लगाना है कि जो साड़ी का ऊपर का हिस्सा है उसे हमें खींच के लेना है। इस जगह सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं कि साड़ी का कौन सा हिस्सा ले जो कि हमारे कमर के ऊपर तरफ आएगा। तो जो हम टक कर रहे हैं ऊपर से वही हिस्सा हमें यहाँ लेना है और इसे लेने के बाद हमें एक सेफ्टी पिन यहाँ पर लगानी है, ताकि जो आ, कई लोग कई लेडीज़ body shaper नहीं ट्राई कर पाती हैं, यूज़ नहीं करती हैं, तो हम यहाँ peticoat को ही as a body shaper use करेंगे। उसके लिए हमें यहाँ पिन लगाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पिन लगाने से हमारी जो प्लेट्स के पास का एरिया है वो इस तरह लगता है कि हमने body shaper पहन रखा है और साड़ी एक फ़िश की तरह लुक देती है, जिस तरह एक फ़िश होती है हमारी कमर से। तो हमें यहाँ एक सेफ्टी पिन लगा लेनी है। ये सेफ्टी पिन लगेगी हमारी नाभि से थोड़ा सा आगे। उसके बाद आपको प्लेट्स का इतना हिस्सा छोड़ना है बनाने से पहले साड़ी का, और इतना हिस्सा छोड़ने के बाद ही हमें प्लेट्स बनानी स्टार्ट करनी है, ताकि जब हम चलते हैं तो हमारी साड़ी खींचे नहीं। और बिल्कुल धीरे धीरे बनाना है। ये cotten ki Saadi है, वैसे तो इसकी प्लेट्स निकलेंगी नहीं, पर फिर भी कि ऊपर नीचे ना हो, इवन रहे। एक cotten ki Saadi में कम से कम चार या पाँच प्लेट्स बन जाएंगी ईजीली। ज़्यादा भी हो सकती है, अगर आप साड़ी में से ब्लाउज़ नहीं निकालते हैं तो सात से आठ प्लेट्स बन जाती हैं। कई बार साड़ी में ब्लाउज़ होते हैं, कई लेडीज़ नहीं निकालती हैं। तो इस तरह इनको इवन करके उसके बाद यहाँ पर आप चाहे तो एक सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। सेफ्टी पिन लगाने का ये फ़ायदा होता है कि प्लेट्स नीचे नहीं जाए। उसके बाद आपको बहुत ध्यान से इनको ऊपर की तरफ करना है और एक सेफ्टी पिन लगाने हैं। ताकि ये cotten ki Saadi है ना, इसमें एक प्रॉब्लम तो ये होती ही होती है कि अगर आप इसे इनकी प्लेट्स को कमर में डालते हैं तो उस जगह पर इनका एक ये खट्टी सी हो जाती है। तो उसके लिए आपको प्लेट्स को peticoat में टक करने के बाद अच्छी तरह प्रेस करनी होगी। पर सबसे पहले हमें यहाँ पर जितनी प्लेट्स हम अंदर जा डाल रहे हैं, जितनी लेंथ में डाल रहे हैं, उनको इवन करना है दोनों हाथों से और कुछ इस तरह चिपका के एक हाथ से उस पर प्रेस करनी है, ताकि वो फूले फूली ना लगे और अंदर जाके भी ज़्यादा इकट्ठी ना हो, उनकी फुलावट कम हो सके। एक हाथ से हमें जहाँ हमने फर्स्ट पिन लगाई है उसको भी प्रेस करना है ताकि कोई सलवट ना रहे, साड़ी बाहर की तरफ भी ना आए।
सबसे मेन प्रॉब्लम हमारी कॉटन की साड़ी पहनने में यही होती है कि प्लेट्स किस तरह बनाएं, क्योंकि मैं भी जब हमें साड़ी नहीं आती है पहननी तो काफ़ी परेशान होते हैं। तो अगर हम इस तरह पहनें तो हम खुद से पहन सकते हैं, किसी की हेल्प लेने की या किसी से रिक्वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद हमें वापस से प्लेट्स को इवन करना है, थोड़ी थोड़ी दूरी में इवन करते हुए जाना है, क्योंकि हम एक साथ सारी प्लेट्स पे प्रेस नहीं कर सकते। तो थोड़ी थोड़ी दूरी में प्लेट्स को इकट्ठा करना ज़रूरी नहीं कि ऊपर का मार्जिन चले, बस आप एक आइडिया लेकर चले कि हमारी प्लेट्स इतनी चौड़ाई में है, तो जितनी प्रेस हो जाए फिर उसका लास्ट कॉर्नर पकड़ें और फिर उन्हें एंड तक इसी तरह प्रेस करते हुए ले जाएँ। कुछ इस तरह से हमें प्रेस करना है और एक आइडिया से इन्हें इकट्ठे करते हुए जाना है ताकि एक आ, लगे कि हमने ढंग से उन पर प्रेस कर ली है। फिर हमारा नेक्स्ट काम होता है प्लेट्स बनाना, क्योंकि मेरी साड़ी का बॉर्डर है जो बहुत चौड़ा है। मेरी पसंद के अनुसार अगर कॉटन की साड़ी का बॉर्डर चौड़ा रहे ना तभी कॉटन की साड़ी बहुत अच्छी लगती है। तो मैं रफली यहाँ प्लेट्स बना रही हूँ। ज़रूरी नहीं कि सारी इवन रहे, पर हमें फ़र्स्ट जो प्लेट होती है वो थोड़ी बड़ी लेनी है ताकि बाकी की प्लेट्स उसमें कवर हो जाए। उसके बाद आपको थोड़ी थोड़ी प्लेट्स को सेट करते हुए जाना है। आपने जितनी भी लेंथ में प्लेट्स लेनी है, आपने जितना लंबा पल्ला लेना है। ये मेरा फर्स्ट प्लेट है जो कि मैंने बाकी सभी प्लेट से बड़ी ली है। फर्स्ट प्लेट को बड़े लेने का एक फ़ायदा ये भी होता है कि अंदर की वो प्लेट्स को कवर कर लेती है। इस तरह हमें थोड़ी थोड़ी प्लेट्स बनाते हुए जाना है और उन्हें हाथ से प्रेस करते हुए जाना है। अगर आप खुद से साड़ी पहन रहे हैं, इससे ये एक फ़ायदा होगा कि जो साड़ी में है इवन प्लेट्स रहेंगी और अगर आप सिर पे नहीं लेती हैं तो वो बिल्कुल सीधी प्लेट्स रहेंगी, पल्लू का एकदम से गुब्बारा नहीं बनेगा <laughs> जो कि अक्सर बनता है। तो हमें कुछ इस तरह से प्लेट्स को बनानी है और थोड़ी थोड़ी करके बनानी है। और अब हमारी बारी आती है पिन लगाने की। तो शोल्डर पे आपको थोड़ा सा शोल्डर के नीचे से अंदर की तरफ से साड़ी में पिन लगानी है और आप पिन वही लें जो कि थोड़ी बड़ी होती है, छोटी पिन ना लें क्योंकि छोटी पिन का ये डर रहता है कि वो खुल सकती हैं, तो बड़ी पिन हमें लेनी चाहिए। उसके बाद सबसे मेन ये होता है हमारी साड़ी का लुक जो देता है, ये हमारी फ्रंट की प्लेट्स। हमने कॉटन की साड़ी में बड़ी प्लेट्स ली हैं तो कुछ चार या पांच ही प्लेट्स वो बन पाई हैं, तो उन्हें कुछ हमें इस तरह से इवन करना होगा शोल्डर के ऊपर। एक दो बार हम इस तरह करते हैं बिना पिन लगाए और उन्हें सेट करते हैं तो वो थोड़ी देर बाद, मतलब एक दो बार ट्राई करने के बाद वो अपने आप जगह पे सेट हो जाती है। और आप चाहे तो यहाँ उनको सेट करने के बाद एक पिन लगा सकते हैं ताकि वो जो हमारी शोल्डर की बड़ी वाली प्लेट है वो शोल्डर से नीचे की तरफ ना आए। That's it. ये हमारी प्लेट्स हो चुकी हैं और ये मेरी साड़ी भी मैंने बांध ली है।
और अगर आप फिर भी चाहते हैं तो एक बार पिन लगाने के बाद यहाँ से भी प्लेट्स को वापस से सेट कर लें, एक मिनिमम गैप लें और उसी के अकॉर्डिंग इनमें इस तरह से हाथ चलाते हुए इनको सबको इवन कर लें। पर आपको फिर से बताना चाहती हूँ कि कॉटन की साड़ी में मेन होता है कि हमें पूरी लंबाई लेनी है। आप जितनी लेंथ में साड़ी ले रहे हैं उससे लगभग एक डेढ़ इंच आपको ज़्यादा लंबी साड़ी पहननी है, क्योंकि वो चलते वक्त ऊपर हो जाती है। दूसरी बात, आपको प्लेट्स बिल्कुल सही सेट करनी है क्योंकि लुक वही देती है। अगर हमारी प्लेट्स सही सही नहीं बन पाती, हम उन पर ढंग से प्रेस नहीं कर पाते हैं तो उनका एक गुब्बारा बन जाता है जो कि बैठते उठते चलते वक्त बहुत ही बुरा लगता है। तो इस तरह से आप खुद से कॉटन की साड़ी पहन सकते हैं। और आई होप आपको मेरे वीडियो से मदद मिली होगी। तो ज़रूर से मेरे वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। Thank you so much.